हम्म। Anand Dubey, अभी जिस वजह से आप उत्साहित थे कि एक और आपके साथ पार्टी जुड़ गई एमवीए में, वंचित बहुजन अघाड़ी, वो कह रहे हैं india alliance डेड है।
गरिमा जी नमस्ते। देखिए, कल जो बैठक मुंबई में हुई है बहुत ही स्वस्थ मीटिंग थी और बहुत ही महत्वपूर्ण मीटिंग थी। उस मीटिंग के बाद जब उनसे सवाल पूछा गया कि भाई बताइए इंडिया गठबंधन का क्या हाल है, तो उन्होंने कहा कि जो खबरें आ रही हैं कि जैसे नीतीश कुमार जी चले गए, सबको पता है नीतीश कुमार जी चले गए, ममता दीदी नाराज है, सही बात है, नाराज है तो नाराज है, लेकिन इंडिया गठबंधन टूटा नहीं है।
हम्म।
हमारे कुछ मतभेद जरूर हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि हम पहले तीन दल थे, कांग्रेस पार्टी, शिवसेना पार्टी, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी। वंचित बहुजन अघाड़ी के आने के बाद इकसठ प्रतिशत मत हमारे पास है। जो वोट्स परसेंटेज ऑफ वोट्स है इकसठ परसेंट, सिक्सटी वन परसेंट, उसका आंकड़ा आपको बताता हूं।
हम्म।
2019 में करीब करीब तेईस प्रतिशत के करीब वोट शिवसेना ने लिया था, सोलह प्रतिशत के करीब करीब कांग्रेस ने लिया था, पंद्रह परसेंट के करीब करीब शरद पवार जी की पार्टी ने लिया था और सात प्रतिशत के करीब प्रकाश आंबेडकर जी ने वोट लिया था।
हम्म।
इन चारों को मिलाते हैं तो इकसठ परसेंट होते हैं। अगर अड़तालीस सीटें लोकसभा की आज चुनाव हो जाएं तो भारतीय जनता पार्टी के पास पांच सीटों से ज्यादा नहीं मिल पाएगी, ये तय हो चुका है।
Anand Dubey, ठीक है Anand Dubey, ये तस्वीर आपने महाराष्ट्र की रख दी, क्या बतौर पार्टी, पॉलिटिकल पार्टी, कांग्रेस का न्याय यात्रा निकालना, जिस पर पहले नीतीश कुमार ने एतराज जाहिर किया, वो झंडा छोड़कर विपक्षी एकता का अलग चले गए, मायावती एकला चलो पर चल ही रही हैं, mamata banerjee आक्रामक है, महाराष्ट्र के अलावा Bharat Jodo Nyay Yatra इस पॉलिटिकल सिनेरियो को 2024 के मजबूत करती है कांग्रेस और india alliance के लिए, या इसी के चलते कुनबा बिखरा?
जी जी। बिल्कुल नहीं, बिल्कुल मजबूत करती है, चाहे भारत जोड़ो यात्रा रही हो और चाहे भारत न्याय यात्रा रही हो, इससे कांग्रेस पार्टी को फायदा ही होगा।
हम्म। हम्म।
उसका कारण है कि जो यात्रा चल रही है करीब करीब पचासी जिलों से गुजरेगी, करीब करीब कई राज्य इसमें कवर हो रहे हैं, तो इन सारे राज्यों में कांग्रेस दो हज़ार उन्नीस में कम सीट जीत पाई थी। तो इन राज्यों में जिस प्रकार जनता का उत्साह है, भले वहां पे सरकारें राज्य में वहां की स्थानीय पार्टियों की होंगी, लेकिन कांग्रेस पार्टी को जरूर इससे फायदा हो रहा है, क्योंकि इसमें उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, झारखंड, राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र, ये जो प्रमुख बड़े-बड़े राज्य हैं,
और ये जो जितने लोग नीतीश कुमार से लेकर नीतीश कुमार, mamata banerjee, ये जब ये सारे लोग ओनस कांग्रेस पर डालकर Bharat Jodo Nyay Yatra को जिम्मेदार ठहराकर ये सब जो एकला चलो की राह पर है, ये
केवल एक अपवाद हो सकते हैं नीतीश कुमार जी, वरना इंडिया गठबंधन का कोई दल हमसे टूट कर नहीं गया, न तो हमें छोड़ा है। नाराज जरूर है गरिमा जी, हम एक परिवार हैं, एक कुनबा है, हमारा कुनबा बड़ा है, जिसका घर परिवार बड़ा होता है वहां नोकझोंक होती है, लेकिन नोकझोंक में नोकझोंक में प्रेम भी बढ़ता है।
नहीं, इससे हाँ।
ऐसा नहीं सुना गया कि जीवन भर नोकझोंक ही होती है, सुबह नोकझोंक है, शाम को इकट्ठे बैठ के भोजन कर रहे हैं। तो हम जिस प्रकार कांग्रेस पार्टी के नेतृत्व में सब लोग इकट्ठे आ रहे हैं, इससे कांग्रेस पार्टी के साथ साथ उनके सहयोगियों की भी सीटें बढ़ रही हैं।
हम्म।
मैं खास करके महाराष्ट्र की बात कर रहा हूं, 48 में से यदि 43 सीटें महागठबंधन जीत रही है तो ये जीत किसकी है? यदि ऐसे ही बिहार में आरजेडी कांग्रेस अगर ये मिलके एक चुनाव लड़ रहे हैं तो हम जीत ही रहे हैं ना।
हम्म।
ऐसे पश्चिम बंगाल में यदि ममता दीदी के साथ कांग्रेस मिलके लड़ रही है, अब 42 सीटें हैं वहां पर और पिछली बार दो ही सीट कांग्रेस पाई थी, यदि वहां 10 पाती है।
नहीं Anand Dubey, इतनी गुडी गुडी पिक्चर है क्या? इतनी खूबसूरत पिक्चर जो आप दिखाना चाहते हैं, mamata banerjee कह रही हैं अकेले चुनाव लड़ेंगे, इतनी खूबसूरत
देखिए ऐसा है, ऐसा है कि ममता दीदी ममता दीदी राज्य की मुख्यमंत्री हैं, उनके नेतृत्व में वहां सरकार चल रही है, सबसे बड़ी वो वहां पार्टी है, तो स्वाभाविक सी बात है कि वो ज्यादा सीटों पर लड़ेंगी।
तस्वीर। हाँ। हाँ।
और हम जो समझ रहे हैं कि नहीं नहीं वो कह रही हैं, नहीं नहीं वो कह रही हैं कि मैं बड़ी पार्टी हूं तो मैं ज्यादा सीटों पर जरूर लड़ूंगी, अगर कांग्रेस ने मेरी बात नहीं मानी तब अकेले लड़ूंगी, नहीं मानी तो
नहीं, वो अकेले लड़ेंगी Anand Dubey, वो कह रही हैं अकेले लड़ेंगी। नहीं तो कांग्रेस को अहंकारी भी कह रही है ना वो, कांग्रेस अहंकारी है।
देखिए हम फिर मैं फिर वही कह रहा हूं कि कांग्रेस अहंकारी नहीं है, न तो ममता दीदी अहंकारी है। अब दोनों ममता दीदी स्वयं कांग्रेस से निकल कर आई हैं, वो कांग्रेस को हमसे ज्यादा आपसे ज्यादा समझती हैं।
हम्म।
ठीक है, अब चूंकि एक परिवार है आदरणीय sonia gandhi जी का और ममता दीदी का बहुत ही सौहार्दपूर्ण संबंध रहा है, तो जरूर इस मामले को सुलझा लिया जाएगा। हम केवल ये कह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी 400 का सपना न देखे, भारतीय जनता पार्टी 200 सीटों तक जरूर आएगी और कोई बात नहीं, उनका अधिकार है, पिछले 10 सालों से सरकार में है।
हम्म। Anand Dubey, ये दिवा स्वप्न है क्या?